हेलो बच्चों, आईए, आज हम जानेंगे कि पौधे लंबाई में कैसे वृद्धी करते हैं। इसके लिए मेरे पास हरे मूंग के बीज हैं। इन हरे मूंग के बीजों को मैंने तीन दिन पहले भीगो कर रखा था। भीगे हुए बीजों को मैंने सूती कपड़ी में बांध कर लटका कर रखे और इसे गिला रहने दिया। तीन दिन पश्चराद मुझे ये अंकुरित बीज प्राप्त हुए। इन अंकुरित बीजों में से कुछ बीजों को मैंने वाजगलस A और वाजगलस B में रखा। वाजगलस A और B के सभी अंकुरित बीजों के मुलांकरों को मैंने इस धागे से मापा। और मैं ये अभी माप रही हूँ। देखते हैं इसकी लंबाई कितनी हैं। अब इस धागे से मैंने इसलिए माप रही हूँ इसलिए क्योंकि यह मुड़े हुए मुलांकुर है अब इस धागे से मैंने स्केल से मापा है और यह है एक सेंटीमीटर इसे मैं नोट कर रही हूँ इसी प्रकार बाकी मुलांकुरों के लंबाई को भी हम माप लेंगे और सभी को इसी प्रकाड नोट करते जाएंगे हमने वाच ग्लास बी के मुलांकरों के लंबाई को नाप लिया है अब वाच ग्लास बी में रखे सभी बीजों के मुलांकरों के अग्र सिरे को हम ब्लेट की साहता से काट देंगे यह मैंने अग्र सिरे को काट दिया और इस प्रकार सभी वीजो के मुलांकरों के अगर सिरो को काट कर हम इसे 5 दिनों के लिए ऐसे ही रख देंगे अब 5 दिनों के बाद हम मिलते हैं और देखते हैं कि मुलांकरों के लंबाई में क्या परिवर्तन होता है तो बच्चों पांस दिनों बाद हम मिल रहे हैं अब हम देखते हैं कि इन वाच ग्लास में रखे हुए बीजो के मुलांकरों के लंबाई में क्या परिवर्तन आया है इसके लिए हम वाच ग्लास ए के बीजो के मुलांकरों को मापेंगे वाच क्लास ए में रखे इन बीजों के मुलांकरों को हम इस धागे के साथा से माप रहे है यह वे बीज है जिनके मुलांकरों के अग्र सिर्य को हमने नहीं काटा था अब इसकी लंबाई देखते है अरे इसकी लंबाई में तो बहुत परिवतन हो गया है यह 2.2 cm है इसे हम न इसी तरह हम बाकी सभी बीजों के मुलांकरों को इस धागे के सायता से उनकी लंबाई माप लेंगे वाच ग्लस बी में रखे हुए बीजों के मुलांकरों के लंबाई हम इस धागे के सायता से माप लेंगे यह वे बीज है जिनके मुलांकरों के अग्रसरे हम काट दिये थ यह 1 cm है पहले भी यह 1 cm थे और अब भी यह 1 cm है यानि इनके लंबाई में कोई वृध्धी नहीं हुआ तो देखा बच्चो वाच गलस ए में रखे बीजों के मुलांकरों के लंबाई में वृध्धी हुई इसका कारण यह है कि उनके मुलांकरों के अग्र सिरे में कुछ ऐसी कोशिकाओं के समू होते हैं जो लगातार विभाजित होते रहते हैं और जिसके कारण उनकी लंबाई में वृध्धी होती रहती है इसके विप्रीत वाज़ ग्लास बी में रखे बीजों के मुलांकरों के लंबाई में कोई वृद्धी नहीं हुए इसका करण यह है कि हमने क्या क्या था उनके अग्रिसिरों को काट कर अलग कर दिया था जिस वज़ा से उनकी वृद्धी नहीं हुए